प्लांट फिजियोलॉजी में अभी तक आपके टू चैप्टर्स फिनिश हो चुके हैं, जिसमें से फर्स्ट चैप्टर था respiration in plants, second chapter था आपका फोटोसिंथेसिस इन हायर प्लांट्स। ठीक है, ये दो चैप्टर आपके फिनिश हो चुके हैं। आई होप आप सबने इस चैप्टर का नोट्स बना लिया होगा, इसका रिवीजन कर लिया होगा और इससे related descriptive as well as objective questions आपने सॉल्व कर लिया होगा। ठीक है, आज के वीडियो सेशन में हम डिस्कस करेंगे प्लांट फिजियोलॉजी का थर्ड चैप्टर, और वो चैप्टर क्या है आपका, ट्रांसपोर्ट इन प्लांट्स। ठीक है, ट्रांसपोर्ट इन प्लांट्स एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है, थोड़ा सा लेंदी चैप्टर है। ठीक है, इसमें बहुत सारे आपको हेडिंग्स मिलेंगे और बहुत सारे कॉन्सेप्ट मिलेंगे। ठीक है, ये एक्चुअली में कॉन्सेप्चुअल चैप्टर है। ठीक है, यहाँ पे कॉन्सेप्ट्स आपको ज़्यादा मिलेंगे और लर्न करने वाली चीज़ें यहाँ पे थोड़ी कम मिलेंगी as compare to other chapter. ठीक है, ट्रांसपोर्ट इन प्लांट्स जब हम स्टार्ट करेंगे तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे हम पहले कुछ क्वेश्चंस देखेंगे जो आपके स्क्रीन पे दिख रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे कुछ नेसेसरी क्वेश्चंस हैं इस चैप्टर को स्टार्ट करने के लिए, जिनकी लिस्टिंग मैंने बना रखी है। ठीक है, और इसके साथ साथ हम इस चैप्टर को सपोर्ट करने वाले कुछ टॉपिक के बारे में भी आपको इन्फॉर्मेशन देंगे। ठीक है, जैसे कि सेल स्ट्रक्चर और टिश्यू के बारे में बताएंगे, या ऐसे आप बोल सकते हैं कि सेल स्ट्रक्चर और टिश्यू को कैसे रिलेट करेंगे ट्रांसपोर्ट इन प्लांट चैप्टर से। ठीक है, यहाँ पे आपके सामने ये जो भी क्वेश्चंस हैं इसको मैं डिस्कस करूँगा, बट उससे पहले, या आप ऐसे बोल सकते हैं कि सबसे पहले हम क्या डिस्कस करने वाले हैं, objective of transport in plants. ठीक है, मतलब कि किसी भी प्लांट्स में ट्रांसपोर्ट का ऑब्जेक्टिव क्या हो सकता है। ठीक है, objective of transport in plants. ठीक है, ये आपका क्या है, ये सिंपल सा एक क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का आंसर होगा कि जो भी प्लांट्स को रिक्वायर्ड होते हैं। ठीक है, आप सबको पता है कि कोई भी लिविंग बॉडी है उनका कुछ ना कुछ एक रिक्वायरमेंट होता है। ठीक है, उनका कुछ ना कुछ एक रिक्वायरमेंट होता है। प्लांट भी क्या है, एक लिविंग बॉडी है और इसको भी कुछ ना कुछ इसकी रिक्वायरमेंट होती है। ठीक है, इसकी कुछ ना कुछ रिक्वायरमेंट होती है। रिक्वायरमेंट में क्या-क्या रिक्वायर्ड है, जैसे कि फर्स्ट सबसे इम्पॉर्टेंट जो है वो क्या है, वाटर, देन कार्बोहाइड्रेट। ठीक है, कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, देन मिनरल्स, देन हार्मोन्स, ठीक है, जिसको आप बोलते हैं ग्रोथ रेगुलेटर, क्या बोलते हैं? ग्रोथ रेगुलेटर मतलब कि प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स, ठीक है। तो ये कुछ रिक्वायरमेंट्स हैं और ये रिक्वायरमेंट प्लांट के डिफरेंट पार्ट में चाहिए होता है, ठीक है। सपोज that कोई ब्रांच है तो वहाँ चाहिए कार्बोहाइड्रेट तो वहाँ जाएगा, ठीक है। वाटर अगर किसी पार्ट को चाहिए तो वाटर वहाँ पे भी जाएगा, ठीक है। तो ऐसे ये कुछ रिक्वायरमेंट्स हैं और इसी रिक्वायरमेंट्स को हम one place to another place, one place to another place जो है किसके थ्रू इसको कम्युनिकेट करते हैं? ट्रांसपोर्ट के थ्रू, ठीक है। प्लांट के बॉडी में, ठीक है, या प्लांट सेल्स में डिफरेंट टाइप के ट्रांसपोर्टेशन मेथड होते हैं, डिफरेंट टाइप के ट्रांसपोर्ट मेथड होते हैं और उस मेथड से क्या होता है, वाटर, कार्बोहाइड्रेट, मिनरल्स, हार्मोन्स, ये one place to another place ये ट्रांसपोर्ट होते हैं, ठीक है। अब ये आपका ऑब्जेक्टिव ऑफ ट्रांसपोर्ट का डिस्कशन हो गया, ठीक है। मतलब देन इसके बाद एक और आपको पॉइंट मैं यहाँ पर डिस्कस कर लूँ, वो रिलेटेड किससे है? कार्बोहाइड्रेट से, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट एक्चुअली में प्लांट में कैसे ये फॉर्म होता है, आप सबको मैंने बताया था कि प्लांट में क्या होता है, फोटोसिंथेसिस होती है। क्या होती है प्लांट में? फोटोसिंथेसिस होती है। और फोटोसिंथेसिस जब होता है तो क्या बनता है? कार्बोहाइड्रेट बनता है। क्या बनता है? कार्बोहाइड्रेट बनता है। और ये कार्बोहाइड्रेट एक्चुअली में कहाँ पे बनता है? Green part, green part of plant में ये बनता है, ठीक है। और वहाँ से डिफरेंट प्लेस पे, डिफरेंट पार्ट में ये डिस्ट्रीब्यूट होता है, ठीक है। तो डिस्ट्रीब्यूट क्यों होगा? डिस्ट्रीब्यूट इसलिए होगा क्योंकि फोटोसिंथेसिस का जो प्रोडक्ट होता है वो क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। और कार्बोहाइड्रेट की रिक्वायरमेंट डिफरेंट पार्ट को है बिकॉज कार्बोहाइड्रेट क्या देता है? एनर्जी देता है। आप सबको पता है कि ये क्या देगा? एनर्जी देगा, ठीक है। और इस एनर्जी को रिट्राइव करने के लिए कार्बोहाइड्रेट का ट्रांसपोर्टेशन करना होगा, ठीक है, जिसके लिए कुछ डेफिनेट टाइप के टिश्यूज़ इन्वॉल्व होते हैं और देन वो carbohydrate one place to another place transfer होता है, ठीक है। देन वो carbohydrate one place to another place transport होता है, ठीक है। तो ये आपका मैंने कुछ ऑब्जेक्टिव ऑफ ट्रांसपोर्ट को यहाँ पे डिस्कस किया प्लांट के केस में, ठीक है। अब आप, अब हम आते हैं क्वेश्चंस पे, ठीक है। यहाँ पे जो क्वेश्चंस मेंशन किए गए हैं, how water reach to the top of tall tree, ठीक है। जैसे कि आपको पता है कि बहुत सारे ट्री बहुत ज़्यादा हाइट के होते हैं, कभी-कभी ऐसे भी आपको ट्री मिलेंगे जो हंड्रेड फीट तक उनकी हाइट होती है या इससे भी ज़्यादा इनकी हाइट होती है। तो इतना लॉन्ग डिस्टेंस तक अगर कोई चीज़ ट्रांसपोर्ट करना हो या कोई मटेरियल ट्रांसपोर्ट करना हो तो वो कैसे पॉसिबल होगा, ठीक है। तो इसका सिंपल सा आंसर है ट्रांसलोकेशन, ठीक है। और ट्रांसलोकेशन में जाइलम और फ्लोएम का रिक्वायरमेंट होता है, ठीक है। जाइलम और फ्लोएम की रिक्वायरमेंट होती है, जिससे क्या होता है, water, minerals and organic materials ये क्या करते हैं, ट्रांसपोर्ट होते हैं aerial part of the plant या टॉल ट्री, ठीक है। तो <clears throat> आगे मैं इसको डिस्कस भी करूँगा, ठीक है, लॉन्ग डिस्टेंस को कैसे कवर करते हैं। वैसे एज पर एनसीईआरटी अगर देखें तो एनसीईआरटी ये बोलता है कि लॉन्ग डिस्टेंस को कवर करने वाला जो मेथड है वो क्या है, ट्रांसलोकेशन है। क्या है वो, ट्रांसलोकेशन है, ठीक है। एनसीईआरटी ने बोला है transport over longer distance proceed through the vascular system xylem and phloem and is called translocation. मतलब सीधा सा है कि ट्रांसलोकेशन जो प्रोसेस है इसमें इन्वॉल्व कौन होता है, इसमें इन्वॉल्व होता है जाइलम और फ्लोएम यहाँ पे इन्वॉल्व होता है, और जाइलम फ्लोएम के हेल्प से ट्रांसलोकेशन होता है, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर तो हो गया, ठीक है। और देन सेकंड क्वेश्चन पे आते हैं। सेकंड क्वेश्चन है how and why substances move from one place to another, ठीक है। तो इसका तो बहुत सारा आंसर है, जैसे कि ये क्वेश्चन आपका है हाउ एंड वाई, क्यों सब्सटेंस ट्रांसफ़र हो रहा है one place to another place, ठीक है, और कैसे हो रहा है, ठीक है। तो इसके लिए मैं आपको बता दूं कि सबसे पहला जो रीज़न है वो ये है कि सब्सटेंस का अमाउंट किसी भी पर्टिकुलर प्लेस पे कितना है, ठीक है, अमाउंट जो है डिसाइड करता है कि वो कहाँ से और कहाँ की तरफ वो ट्रांसफ़र होता है, ठीक है। और ट्रांसफ़र होते समय डिफरेंट तरह के ट्रांसपोर्टेशन मेथड की रिक्वायरमेंट होती है, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है, लाइक डिफ्यूज़न से भी ट्रांसपोर्ट होता है, फैसिलिटेड डिफ्यूज़न से भी ट्रांसपोर्ट होता है, एक्टिव ट्रांसपोर्ट से भी ट्रांसपोर्ट होता है। तो ये ट्रांसपोर्ट के डिफरेंट मेथड हैं और जो भी सब्सटेंस या मटेरियल ट्रांसपोर्ट होने वाला है उसका पर्टिकुलर प्लेस पे क्या कॉन्सेंट्रेशन है, ये दो ऐसे पॉइंट है जिसके बिहाफ पे जो है प्लेस चेंज करेगा वो substance one place to other, ठीक है। How and why substance move from one cell to other cells, ठीक है। देन थर्ड जो आपका क्वेश्चन है do all substance move in similar way, no, ठीक है। यहाँ पे आंसर क्या होगा, नो, बिकॉज, uh, यहाँ पे जो सब्सटेंसेस है वो डिफरेंट टाइप के हैं, ठीक है, और उनका रिक्वायरमेंट डिफरेंट प्लेस पे है, तो वो सिमिलर वे में ट्रांसफ़र नहीं हो सकते हैं और ना ही उनका सिमिलर डायरेक्शन हो सकता है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल जाइलम अगर डिस्कस करते हैं तो जाइलम में क्या होता है, रूट्स है, ठीक है। कोई भी प्लांट है, आप सबको पता है कि कोई भी प्लांट है तो प्लांट का रूट है ये, ठीक है, और रूट <clears throat> कहाँ पे है, सॉइल में है, और सॉइल में क्या अवेलेबल है, वाटर अवेलेबल है, ठीक है। एंड मिनरल्स भी अवेलेबल हैं, ठीक है। ये वाटर मिनरल्स जो है डिफरेंट पार्ट में डिस्ट्रीब्यूट होंगे, डिफरेंट पार्ट में ये डिस्ट्रीब्यूट होंगे। और डिस्ट्रीब्यूट होने के लिए यहाँ रिक्वायर्ड क्या है, जाइलम की रिक्वायरमेंट है, ठीक है। सिमिलरली जब फोटोसिंथेसिस होता है किसी ग्रीन पार्ट ऑफ प्लांट में तो वहाँ क्या बनता है, कार्बोहाइड्रेट। आप सबको पता है वहाँ पे कार्बोहाइड्रेट का फॉर्मेशन होता है और कार्बोहाइड्रेट जो है ट्रांसपोर्ट होता है किसके थ्रू, फ्लोएम के थ्रू, ठीक है। आप सबको पता है फ्लोएम आपने क्लास टेंथ में पढ़ा होगा, जाइलम भी क्लास टेंथ में पढ़ा होगा। तो फ्लोएम के थ्रू ये कार्बोहाइड्रेट डिफरेंट पार्ट में ट्रांसफ़र होता है, ठीक है। जाइलम जब ट्रांसपोर्ट करता है तो डायरेक्शन कैसा होता है, यूनिडायरेक्शनल होता है। कैसा होगा, यूनिडायरेक्शनल। और जब फ्लोएम ट्रांसपोर्ट होता है तो ट्रांसपोर्टेशन कैसा होता है, मल्टी डायरेक्शनल। कैसा होता है, मल्टी डायरेक्शनल, ठीक है। तो यहाँ पे ये टू टाइप्स के ट्रांसपोर्टेशन आपके सामने दिख रहे हैं, ठीक है। तो ये आपका जो क्वेश्चन था, do all substance move in similar way and same direction, तो मैंने आपको बताया है कि यहाँ आंसर क्या होगा, नो होगा, ठीक है, क्योंकि हर, हर सब्सटेंस जो है सिमिलर वे में ट्रांसपोर्ट नहीं होते हैं, ठीक है, और ना ही उनका डायरेक्शन सेम होता है। थोड़ा सा और एलेबरेट कर दूं, जो सिमिलर वे यहाँ वर्ड यूज़ किया गया है, यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि डिफरेंट सब्सटेंसेस के लिए डिफरेंट मेथड यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। डिफरेंट सब्सटेंसेस के लिए डिफरेंट मेथड यहाँ पे यूज़ किए जाते हैं, ठीक है ना, जैसे कि एक्टिव पैसिव ट्रांसपोर्ट, ठीक है। Then next आपका क्या है, is there a requirement of metabolic energy for transport of molecules, तो यहाँ पे आंसर होगा यस, ठीक है। एक्चुअली जब ट्रांसपोर्ट होता है मटेरियल या सब्सटेंस तो कभी-कभी अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट होता है, ठीक है। कैसा होगा, against the concentration gradient. Suppose that ये एक प्लाज्मा मेम्ब्रेन है और यहाँ पे किसी ए सब्सटेंस का कॉन्सेंट्रेशन जो है वो क्या है, लो है, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे भी ए कोई, अ, वही सेम टाइप का सब्सटेंस है और यहाँ पे कॉन्सेंट्रेशन इसका क्या है, हाई है, ठीक है। और जब इस तरह का कंडीशन हो और जो ट्रांसपोर्ट करने का डायरेक्शन हो वो लो से हाई की तरफ हो, ठीक है, लो से हाई की तरफ हो, तो इस टाइप के ट्रांसपोर्टेशन में आपको एक दिखता है यूनिक टाइप का डायरेक्शन, ठीक है। वो क्या होगा, लो टू हाई, जिसको हम बोलेंगे against, against the concentration gradient, ठीक है। मतलब कि कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के अपोजिट ये मूव करेगा, ठीक है। यूजुअली क्या होता है, हायर से लोअर की तरफ मूवमेंट होता है, बट यहाँ क्या हो रहा है, लो टू हाई हो रहा है, जो अननेचुरल प्रोसेस है, जो क्या है, अननेचुरल प्रोसेस है। और जब इस टाइप का मूवमेंट होगा तो उसको बोलेंगे अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट। ये वर्ड आप याद रखेंगे, ठीक है ना, ये इंपॉर्टेंट है। और <clears throat> यहाँ पे इस टाइप के ट्रांसपोर्टेशन में क्या रिक्वायर्ड होगा, एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी, ठीक है, एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी। यहाँ पे मैं एनर्जी लिख दे रहा हूँ, और एनर्जी किस फॉर्म में यूज़ होगा, एटीपी के फॉर्म में यूज़ होगा, ठीक है। तो ये जो आपका क्वेश्चन था fourth number, is there requirement of metabolic energy for transport of molecules, ये भी आपका इस क्वेश्चन का भी आंसर हो गया, ठीक है। यहाँ पे आंसर होगा यस, ठीक है, मेटाबॉलिक एनर्जी रिक्वायर्ड होती है कुछ, ठीक है, कुछ या ऐसे बोल सकते हैं समटाइम्स रिक्वायरमेंट होती है जब अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के बिहाफ पे ट्रांसपोर्टेशन होता है, ठीक है। देन नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, does the plant have a circulatory system, तो आंसर होगा नो, ठीक है। प्लांट के अंदर कोई भी सर्कुलेटरी सिस्टम नहीं होता है, ठीक है। एक्चुअली यहाँ पे कंपेरिजन किससे कर रहा है, एनिमल्स से, ठीक है। एनिमल में आप ले लो ह्यूमन, ठीक है, या कोई भी एनिमल ले लो आप, ठीक है। वहाँ पे क्या होता है, प्रॉपर ब्लड वैस्कुलर सिस्टम होता है, ठीक है, या वैस्कुलर सिस्टम होता है जिसमें कैपिलरी वेसल्स होते हैं, जिसके थ्रू क्या होता है, ब्लड ट्रांसपोर्ट करते हैं one place to other place, ठीक है। बट प्लांट में ऐसा कुछ भी नहीं होता है, ठीक है। प्लांट में वैस्कुलर सिस्टम का लैकिंग होती है, और लैकिंग जब होगा तो यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन का जो इफ़िशियंसी जो होता है वो ह्यूमन या एनिमल्स के सिमिलर नहीं होगा, यहाँ पे थोड़ा डिफरेंट होगा। यहाँ पे लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्टेशन के लिए मैंने स्टार्टिंग बताया कि यहाँ पे ट्रांसलोकेशन के थ्रू होगा, और जिसमें बहुत सारे कॉन्सेप्ट यूज़ होते हैं जो आगे के क्लासेस में आपको बताऊंगा। और ये तो ट्रांसलोकेशन होता है जिसमें कि रिक्वायरमेंट होती है स्पेशल टाइप के टिश्यू की, जिसको मैंने बताया भी आपको, जाइलम और फ्लोएम। जाइलम और फ्लोएम जो है मटेरियल्स को one place to other place वो ट्रांसपोर्ट करते हैं लॉन्ग डिस्टेंस के लिए, ठीक है। तो ये आपका फिफ्थ नंबर क्वेश्चन हो गया। देन लास्ट जो क्वेश्चन है, विच सब्सटेंसेस आर ट्रांसपोर्टेड, ठीक है, मतलब कौन से सब्सटेंस है जो ट्रांसपोर्ट होते हैं। तो ये चीज़ मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर दिया स्टार्टिंग में, ठीक है, जब मैंने आपको ऑब्जेक्टिव बताया था, objective of transport in plants, तो वहाँ पे मैंने बताया कि डिफरेंट टाइप के सब्सटेंसेस होते हैं जो ट्रांसपोर्ट होते हैं और वो प्लांट के लिए रिक्वायर्ड होते हैं, like water, like minerals, organic compounds, ठीक है, ग्रोथ हार्मोन्स, ठीक है, या आप उसको ग्रोथ रेगुलेटर्स भी बोलते हैं, और ऐसे बहुत सारी चीज़ें ट्रांसपोर्ट होती हैं, ठीक है। बट अगर आपको ट्रांसपोर्टेशन समझना है, अगर आपको ट्रांसपोर्टेशन समझना है तो मैं आपको बता दूं कि आपको सेल का आइडिया होना चाहिए, ठीक है, स्पेशली सेल वॉल का आइडिया होना चाहिए आपको, और सेल मेम्ब्रेन का आइडिया होना चाहिए। सेल मेम्ब्रेन में मॉलिक्यूल्स का ट्रांसपोर्टेशन मेथड मैंने बताया था, ठीक है, मैंने आपको ट्रांसपोर्टेशन मेथड आपको बताया था अच्छे से, और वहाँ मैंने बताया था कि पोलर जो मॉलिक्यूल्स होते हैं या पोलर जो सब्सटेंसेस होते हैं वो ईजिली मेम्ब्रेन को क्रॉस नहीं करते हैं, ठीक है। But non polar substances cross easily, ठीक है ना, नॉन पोलर इजीली क्रॉस कर जाते हैं, ठीक है। और अगर मैं अगर लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्टेशन की बात करूं तो वहाँ पे टिश्यू भी डिस्कस होगा और टिश्यू में आपको जाइलम और फ्लोएम को डिस्कस करना होगा, ठीक है। कहने का मतलब कि जब भी ये चैप्टर आप पढ़ेंगे तो आपको सेल का cell membrane as well as cell wall का आइडिया होना चाहिए, ठीक है। उनका ट्रांसपोर्टेशन पैटर्न आपको पता होना चाहिए और टिश्यू में आपको आइडिया होना चाहिए जाइलम और फ्लोएम का। जाइलम और फ्लोएम का अगर आपको आइडिया है तो आप अच्छे से समझ सकते हैं, ठीक है। थोड़ा मैं इसको डिटेल करने जा रहा हूँ, सेल स्ट्रक्चर और टिश्यू को थोड़ा इसको डिटेल करूँगा अकॉर्डिंग टू करंट चैप्टर। देखो मैं आपको बताता हूँ सेल वॉल के बारे में, ठीक है। सेल वॉल में ट्रांसपोर्टेशन को डिस्कस करने जा रहा हूँ, ठीक है। सेल वॉल जो होता है वो फ्रीली परमेबल होता है। कैसा होता है ये? फ्रीली, फ्रीली परमेबल होगा, ठीक है। मतलब यहाँ पे सेल वॉल जो है किसी भी सब्सटेंस को ईजिली क्रॉस करने देता है, इसमें रिस्ट्रिक्शन नहीं होता है, ठीक है। Restrictions not found in cell wall. But आप जब सेल मेम्ब्रेन डिस्कस करेंगे, जब आप सेल मेम्ब्रेन डिस्कस करेंगे तो सेल मेम्ब्रेन आप सबको पता है कि ये सेलेक्टिवली परमेबल होता है, सेलेक्टिवली परमेबल होता है और इस और टर्म यूज़ करते हैं सेमी परमेबल, ठीक है, सेमी परमेबल, ठीक है। तो ओवरऑल आप बोल सकते हैं कि सेल मेम्ब्रेन जो होता है वो सेलेक्टिवली परमेबल भी होता है और सेमी परमेबल भी होता है, ठीक है। सेलेक्टिवली वर्ड यूज़ करते हैं सल्यूट ट्रांसपोर्ट के लिए और सेमी वर्ड यूज़ करते हैं सॉल्वेंट ट्रांसपोर्ट के लिए, ठीक है। सेमी कब यूज़ करेंगे? जब सॉल्वेंट ट्रांसपोर्ट की बात करेंगे, that means, that means कि जब वाटर ट्रांसपोर्ट की बात करेंगे तो सेमी परमेबल वर्ड यूज़ करते हैं कॉन्सेप्चुअली। और जब आप सल्यूट की ट्रांसपोर्ट की बात करेंगे, सल्यूट ट्रांसपोर्ट की बात करेंगे तो वहाँ पे जो टर्म यूज़ करते हैं वो है आपका सेलेक्टिवली परमेबल, ठीक है। तो ये दो चीज़ें मैंने आपको ऑलरेडी बताया भी है। आप चाहो तो मेरा एलेवेंथ का यूट्यूब का जो प्लेलिस्ट है, ठीक है ना, एलेवेंथ का प्लेलिस्ट मैंने सेपरेट बना रखा है, तो आप वहाँ पे आप जाकर सेल वॉल और प्लाज्मा मेम्ब्रेन दोनों के ट्रांसपोर्टेशन मेथड को आप स्टडी कर सकते हैं, उसको देख सकते हैं और कॉन्सेप्ट बिल्ड कर सकते हैं आप, ठीक है। Then इसके बाद से मैं थोड़ा डिस्कस करूँगा टिश्यू के बारे में, ठीक है। क्या डिस्कस करूँगा? टिश्यू के बारे में। टिश्यू में जब आपको प्लांट टिश्यू बताया जाता है, ठीक है, तो प्लांट टिश्यू में एक कैटेगरी होती है परमानेंट टिश्यू की, परमानेंट टिश्यू, ठीक है। और परमानेंट टिश्यू में एक टाइप होता है आपका कॉम्प्लेक्स, ठीक है, कॉम्प्लेक्स टिश्यू, ठीक है। कॉम्प्लेक्स टिश्यू में टू टाइप्स के ऐसे टिश्यू होते हैं जो ट्रांसपोर्टेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, जिसमें से फर्स्ट आपका क्या है जाइलम, और सेकंड जो है वो क्या है आपका फ्लोएम, ठीक है, फ्लोएम। ये टू टाइप्स के वैस्कुलर टिश्यू हैं। क्या बोलेंगे? वैस्कुलर टिश्यू। और वैस्कुलर टिश्यू ये किस में आएंगे? कॉम्प्लेक्स टिश्यू में आएंगे। और इसको वैस्कुलर इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि ये सब्सटेंसेस को ट्रांसफ़र कर रहे हैं, ठीक है। जब जाइलम डिस्कस करेंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा? ट्रैकिड्स हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ट्रैकिड्स हो जाएगा। और यहाँ क्या हो जाएगा आपका? वेसल्स हो जाएगा, ठीक है। Then xylem, ठीक है, जाइलम फाइबर्स आप यहाँ पे बोल सकते हैं, and xylem parenchyma, parenchyma, these are the component of xylem. और ये कंपोनेंट जो है वाटर और मिनरल के ट्रांसपोर्ट के लिए होते हैं, जो आगे मैं डिस्कस करूंगा, ठीक है। अभी क्या करना है आपको, जाइलम के कंपोनेंट्स को लर्न करना है, tracheids, vessels, xylem fibre, xylem parenchyma, these are the component of xylem. और ये वाटर और मिनरल्स के ट्रांसपोर्ट के लिए होता है, ठीक है। Then phloem में अगर देखें तो फ्लोएम के जो कंपोनेंट हैं वो क्या क्या हैं। फर्स्ट आपका है सीव ट्यूब, क्या है? सीव ट्यूब एलिमेंट है, ठीक है। सेकंड जो है वो क्या है? कॉम्पेनियन सेल्स है, क्या है? कॉम्पेनियन सेल्स, ठीक है। Then third आपका क्या है? फ्लोएम, ठीक है, ये फ्लोएम पैरेन्काइमा, ठीक है, फ्लोएम पैरेन्काइमा। Then जो नेक्स्ट आपका क्या है वो है फ्लोएम फाइबर्स, ठीक है। तो ये फ्लोएम के कंपोनेंट्स हैं और ये जो फ्लोएम के कंपोनेंट्स है ये फूड मटेरियल्स को ट्रांसपोर्ट करते हैं। ये किसको ट्रांसपोर्ट करेंगे? ये फूड मटेरियल्स को ट्रांसपोर्ट करेंगे, एज वेल एज अदर्स को भी ट्रांसपोर्ट करते हैं, ठीक है। तो ये टिश्यू के बारे में हो गया। मैंने आपसे यहाँ पे बताया था ना कि टिश्यू का आइडिया होना चाहिए, तो मैंने यहाँ पे बेसिक आइडिया दे दिया। अगर आप चाहते हैं इस टॉपिक को पढ़ना तो आप chapter anatomy of flowering plants, ठीक है, ये एक चैप्टर है आपके एलेवेंथ में, ठीक है। और यहाँ पे जब आप पढ़ेंगे प्लांट टिश्यू टॉपिक, क्या पढ़ेंगे? प्लांट टिश्यू टॉपिक, ये अप्रॉक्स 87 नंबर पेज पे आपको मिलेगा। एनसीईआरटी के अप्रॉक्स 87 नंबर पेज पे आपको ये मिलेगा, तो वहाँ पे जाकर इसको एक बार पढ़ सकते हैं आप, ठीक है।
तो मैंने आपको बताया कि इस चैप्टर को अगर पढ़ना है तो ये कुछ चीज़ें आपको आइडिया होनी चाहिए, ठीक है। और ये जो भी आपके सामने ये क्वेश्चंस दिखे हैं ये आगे और भी ज़्यादा क्लियर होंगे जब चैप्टर आपका स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। कुछ और भी इंफॉर्मेशन मैं बता दूं जो एनसीईआरटी ने मेंशन किया है। जैसे एनसीईआरटी ने बोला है कि जब short distance, short distance cover करना होता है, जैसे कि सपोज that कोई सेल है और सेल में यहाँ पे कोई मटेरियल है और इसको ट्रांसफ़र होके यहाँ जाना है, तो यहाँ पे ट्रांसफ़र होगा तो किसके थ्रू होगा ये ट्रांसफ़र? बाय डिफ्यूज़न होगा, ये ट्रांसफ़र बाय डिफ्यूज़न होगा, then by cytoplasmic, इसको अच्छे से नोट करो आप लोग, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बाय साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग, क्या होगा? स्ट्रीमिंग, ठीक है। और इन दोनों को सप्लीमेंट कौन करेगा? इन दोनों को सप्लीमेंट कौन करेगा? Supplemented by, supplemented by active transport, ठीक है। एक्टिव ट्रांसपोर्ट के थ्रू ये सप्लीमेंट होगा, ठीक है। एक बार फिर से बोल दूं कि जब शॉर्ट डिस्टेंस ट्रांसपोर्टेशन की बात करेंगे तो सबसे पहले आएगा डिफ्यूज़न, देन साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग, और दोनों ये कहाँ पे होते हैं? ये साइटोप्लाज्म के अंदर होते हैं। जब सब्सटेंसेस को one place to other place जाना होता है तो ये दोनों मेथड होते हैं, और इन दोनों को सप्लीमेंट कौन करता है? Active transport method. Active transport method, ये एनसीईआरटी की इंट्रोडक्शन में आपको मिलेगा ये लाइन, ठीक है। तो ऐसे ही कुछ पॉइंट्स हैं जो आप, अ, इंट्रोडक्शन में आपको पढ़ने को मिलेगा यहाँ पे, और देन इसके बाद से हम डिस्कस करेंगे कि ट्रांसपोर्ट जो है एक्चुअली कहाँ से कहाँ होता है, उसका डायरेक्शन क्या है और किस पार्ट में किस टाइप का ट्रांसपोर्टेशन होता है, ठीक है। ये सारी बातें यहाँ पे डिस्कस करेंगे। आपके सामने स्क्रीन पे मैंने यहाँ पे फोर कॉलम बना रखे हैं, जिसमें फर्स्ट कॉलम है जाइलम, सेकंड कॉलम है फ्लोएम, थर्ड कॉलम है आपका सेनिसेंस मतलब कि old part of plants, then आपका है स्टोरेज ऑर्गन्स आर पार्ट्स, ठीक है। ये अलग-अलग टिश्यू आर पार्ट्स हैं प्लांट के, जहाँ पे अलग-अलग इनके रोल है ट्रांसपोर्टेशन में। जैसे कि अगर डिस्कस किया जाए तो जाइलम, जाइलम मैंने अभी बताया कि जाइलम कहाँ पे, अ, ट्रांसपोर्टेशन, जाइलम एक्चुअली कैसे ट्रांसपोर्ट करता है, तो जाइलम आप सबको पता है रूट से वो एरियल पार्ट की तरफ ट्रांसपोर्टेशन करता है, ठीक है। किसको करेगा ट्रांसपोर्टेशन, आप सबको पता है कि ये वाटर का करेगा, मिनरल का करेगा, ठीक है। डायरेक्शन जो होगा इस ट्रांसपोर्टेशन का वो क्या होगा, यूनिडायरेक्शनल। कैसा होगा, यूनिडायरेक्शनल होगा, ठीक है। देन फ्लोएम जब डिस्कस करेंगे तो आप सबको पता है कि फ्लोएम जो है वो एक्चुअली में किसका ट्रांसपोर्ट करता है, मेनली वो फूड को ट्रांसपोर्ट करता है। जब आप फ्लोएम की बात करेंगे तो फ्लोएम का रिलेशन फूड से है और फूड कहाँ पे फॉर्म होता है, लीफ में, ठीक है। फोटोसिंथेटिक लीफ में फूड का फॉर्मेशन होता है फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के थ्रू और वहाँ से मल्टी डायरेक्शनल वे में, ठीक है, मल्टी डायरेक्शन मतलब कि डिफरेंट डायरेक्शंस में all parts of the plant की तरफ ये फूड मटेरियल ट्रांसपोर्ट होगा, ठीक है। लीफ से लेकर all parts of the plant food क्या होगा, ट्रांसपोर्ट होगा, किसके थ्रू होगा, फ्लोएम के थ्रू होगा, डायरेक्शन क्या होगा, मल्टी डायरेक्शन, ठीक है। देन ये जो है कुछ यूनिक टाइप का है, सेनिसेंस। सेनिसेंस का मतलब ओल्ड पार्ट, ठीक है। जैसे कि कोई भी प्लांट आप देखते हैं कि प्लांट का जो बॉटम या बेसल पार्ट होता है वो ओल्ड हो जाता है, ठीक है। सपोज that यहाँ ओल्ड पार्ट में कोई ब्रांच है, ठीक है, और ये ब्रांच जो है अब ये शट ऑफ होने वाली, नीचे गिरने वाली है, ठीक है। तो उससे पहले क्या होता है कि यहाँ पे जो भी मोबाइल एलिमेंट होते हैं या मोबाइल सबस्टेंसेस जो होते हैं वो अपना प्लेस चेंज करके वो कहाँ चले जाते हैं, न्यूली ग्रोइंग एरिया में, ठीक है, न्यू ग्रोइंग एरिया में वो ट्रांसपोर्ट हो जाते हैं, ठीक है। एक बार फिर से बता दूं, ओल्ड पार्ट से वो सब्सटेंस मोबिलाइज करके न्यू ग्रोइंग पार्ट में वो ट्रांसपोर्ट हो जाते हैं, ठीक है। मतलब कि ओल्ड से न्यू की तरफ जा रहे हैं तो डायरेक्शन जो होगा वहाँ पे कुछ भी हो सकता है, मल्टी डायरेक्शन भी हो सकता है, ठीक है ना, मल्टी डायरेक्शन हो सकता है क्योंकि न्यू पार्ट कुछ भी हो सकता है, कहीं पे भी उसकी पोजीशन हो सकती है, ठीक है ना, कहीं पे भी उसकी पोजीशन हो सकती है। तो यहाँ पे मल्टी डायरेक्शन लिखना बेटर होगा, ठीक है। देन जब आप स्टोरेज पार्ट की बात करेंगे, जैसे कि फॉर एग्जांपल पोटैटो या स्वीट पोटैटो, ठीक है, पोटैटो में आपको पता है कि क्या होता है, स्टार्च होता है और स्टार्च ग्लूकोज का पॉलीमर होता है, ठीक है। जब इस पोटैटो को आप नेक्स्ट सीजन में जब इसको लगाते हैं, ठीक है, सॉइल में, तो क्या करते हैं, सॉइल में लगाने के बाद आप देखते होंगे कि सॉइल में जहाँ पे भी लगाया वहाँ से स्टेम लीफ निकलना स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है। मतलब सीधा सा यहाँ ये है कि जब आप उस पोटैटो का कोई पार्ट आपने सॉइल में लगाया तो उस पार्ट के अंदर क्या स्टोर है, कार्बोहाइड्रेट स्टोर है। और जब ये पार्ट ग्रो करना स्टार्ट करता है तो यहाँ से कार्बोहाइड्रेट शिफ्ट करके न्यू ग्रोइंग पार्ट में जाता है, ठीक है। तो ये भी एक क्या हो गया, एक ट्रांसपोर्टेशन का पैटर्न हो गया, ये भी क्या हो गया, एक ट्रांसपोर्टेशन का पैटर्न हो गया। और यहाँ पे ध्यान देना है कि यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन जो होगा वो कैसा होगा, बाई डायरेक्शनल होगा। कैसा होगा, बाई डायरेक्शनल होगा, ठीक है। जैसे कि अगर आप डिस्कस करते हैं कि यहाँ पे स्टोर मटेरियल यहाँ से यहाँ शिफ्ट हो गया, ठीक है, और जब यहाँ से इस पार्ट में जब फोटोसिंथेसिस फ्यूचर में होगा तो वहाँ से फिर अगेन यहाँ की तरफ ये ट्रांसपोर्ट होगा मटेरियल, ठीक है। सो that यहाँ पे हम बोलते हैं बाई डायरेक्शनल वे में यहाँ पर ट्रांसपोर्ट हो रहा है। और यहाँ पे कॉन्सेप्ट कौन सा यूज़ करते हैं, सोर्स एंड सिंक, ठीक है। सोर्स एंड सिंक कॉन्सेप्ट पे यहाँ पे डिस्कशन होता है, जो आगे की क्लासेस में मैं डिस्कस करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको आपने देखा कि बाई डायरेक्शनल वे में ट्रांसपोर्ट हो रहा है, बट यहाँ पे कौन इन्वॉल्व हो रहा है, यहाँ पे इन्वॉल्व हो रहा है फ्लोएम। यहाँ पे कौन इन्वॉल्व हो रहा है, फ्लोएम। फ्लोएम के हेल्प से स्टोरेज ऑर्गन से ग्रोइंग पार्ट की तरफ जो है ट्रांसपोर्टेशन होता है, और ग्रोइंग पार्ट से स्टोरेज पार्ट की तरफ भी होगा, और इसलिए यहाँ पे बाई डायरेक्शनल वे में होगा ट्रांसपोर्टेशन। और करेगा कौन, फ्लोएम करेगा, ठीक है। कौन करेगा, फ्लोएम करेगा, ठीक है। तो ये आपका जो ट्रांसपोर्टेशन का डिफरेंट इंफॉर्मेशन था मैंने डिस्कस कर लिया, ठीक है। अब इसके बाद से हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट हेडिंग, और आपका जो नेक्स्ट हेडिंग है वो है मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट, मतलब कि यहाँ पे हम डिफरेंट टाइप के ट्रांसपोर्ट मेथड डिस्कस करेंगे।